आपका जो प्रारंभिक जीवन था, बचपन था, मुझे ऐसा जानकारी में बहुत ही अभाव और गरीबी का जीवन था। आपने शायद बचपन में बकरियां भी चराई, खेती भी की, मजदूरी भी की, सिलाई का काम भी किया।
जी।
उस बारे में कुछ बताइए, दर्शकों को अच्छा लगेगा।
देखो अरोड़ा साहब, मैं बताऊं आपको, मेरा बाल्यकाल में मैं एक मेरा गांव है जो बीस से घरों की ढाणी है, वहाँ मैं जन्मा और बचपन में मेरी माँ एक्सपायर हो गई थी जब मैं पाँचवीं क्लास में पढ़ता था।
अच्छा। ओ। ओह।
उसके बाद फादर मेरे बाहर काम करते थे और भाभी और भाई साहब के पास मैं रहा। निश्चित रूप में मैंने पास में ही नौ किलोमीटर दूर स्कूल थी हमारी मुजमाबाद, वहाँ पे मैंने पढ़ाई की और मैंने हाई सेकेंडरी के बाद मैं जयपुर में आया।
हम्म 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 अच्छा।
और जयपुर में भी क्या है कि मेरे एग्रीकल्चर थी, मेरे जोमनेर नहीं होके मैं चिमनपुरा एडमिशन के लिए गया तो उस समय क्या है कि इतनी परिस्थितियाँ ख़राब थी।
हम्म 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 हम्म
मैं जयपुर आके और राजा पार्क में
अच्छा।
ये सिलाई का काम करने लग गया और मैं सब्जेक्ट बदल के मैं यहाँ आर्ट्स लेके और मैं पढ़ने लग गया। मैं एमए तक मैंने सिलाई करी और उसके उसी समय पढ़ाई भी की।
क्या बात। हम्म हम्म और पढ़ाई भी करी साथ साथ।
और गांव में जब मैं रहता था तो मैंने बैलों से हल चलाया, खूब खेती की है जच के, और हाँ गाय भैंसों का दूध निकाला, खेती के सारे काम, कुएं से जो बैलों के द्वारा सिंचाई करते हैं, हम पानी निकालते हैं, वो भी हमने किया और अच्छा अनुभव रहा मेरा गांव में।
क्या बात है। हाँ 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 हाँ
और मैं मानता हूं कि जो आदमी लक्ष्य लेकर आगे बढ़ता है और हिम्मत नहीं हारता तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं सफलता मिलती है।
हाँ हाँ
तो मैं जब सुबह छः बजे से शाम को छः बजे तक मैं यहाँ पे सिलाई करता, मजदूरी भी मैंने की यहाँ पे, बेलदारी जिसको अपन बोलते हैं, चुनाई बटा के काम।
हाँ क्या बात। हाँ। संघर्षपूर्ण जीवन रहा आपका बहुत।
हाँ, लेकिन वो समय परिस्थितियाँ ऐसी थी कि उनमें हमारे को हार नहीं माननी, हम काम करते रहे और काम करते करते मैंने एमए, फिर एमए के बाद एमफिल और पीएचडी की। फिर मैं उस समय उन्नीस सौ पचानवे तक मैंने सिलाई का काम किया। फिर उसके बाद में मैंने एक सिलाई एलआईसी की एजेंसी ले ली।
हम्म हम्म
फिर एजेंसी लेके मैं गांव-गांव घूमता रहा और एलआईसी करता रहा और एलआईसी के बहाने मेरा जुड़ाव भी लोगों से रहा।
हाँ हाँ।
और फिर मैं 2000 में मैंने जिला परिषद का चुनाव लड़ा।
हाँ।
तो सन 2000 में मैं विजय हुआ वार्ड नंबर 15 से जयपुर जिला परिषद का। और जभी से मैं इस राजनीति में आ गया।
<laughs> आ गए।
वैसे तो मैं यूनिवर्सिटी टाइम से ही था, एबीपी से जुड़ा हुआ, लेकिन प्रॉपर तरीके से मैं उस समय से आ गया।
हाँ हाँ।
तो मैं राजनीति भी करता था और मेरे परिवार को पालने के लिए मैं धंधा भी करता रहता था।
बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया।
फिर मैंने ये अपने यहाँ कंस्ट्रक्शन का काम करवाया और फिर उसके कॉन्ट्रैक्ट लेता रहा और चलता रहा।
अच्छा।
आगे मकान बना बना के बेचना, ये मेरा काम रहा। निश्चित रूप से आगे इस राजनीति में मैं 2013 में मुझे भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया और उसमें मैंने जीत हासिल की।
हाँ। बहुत ही बढ़िया।
उसके बाद से ही मैं आज आपके सामने हूँ। निश्चित रूप से हमारी भारतीय जनता पार्टी के अनुशासन और संस्कारों की पार्टी है और उसमें मैं ईमानदारी से काम किया और हर जनता के सामने सज्जनता से और व्यवहार से मैं चला। निश्चित रूप से 2013 से 15 रहा, 18 रहा मैं एमएलए।
अठारह। हम्म।
तो उस पीरियड में मेरे क्षेत्र में एक ऐसा माहौल था कि लोग जनप्रतिनिधि से बहुत ज़्यादा डरते थे और डरने का कारण था कि उस समय हमारे तीन तीन थाने थे, उन तीनों थानों में बहुत ज़्यादा केस हुआ करते थे डेली।
हम्म। हम्म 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 हम्म
जब मैं 2013 से और 18 के बीच में जब मैं आया तो मैं उन थानों को बिल्कुल पेंडेंसी बिल्कुल कम और थाने में केस बहुत कम आते थे और उसमें इन थानों को मैंने अवार्ड दिलाया था शांति की दृष्टि से 2013 से 18।
हम्म। बहुत बढ़िया।
फिर 18 से जब 23 में नहीं रहा तो आज भी वहाँ पूछ लो आप, उन थानों में पेंडेंसी है राजस्थान में नंबर वन।
क्या बात।
उससे क्या है, क्या माहौल क्रिएट करते हैं, जो भी जनप्रतिनिधि रहा उनकी ये सोच है कि लोगों को केसों में उलझा के रखना, उनका।